मुझफर नगर पुलिस को एक सफलता हाथ लगी है जहां चेकिंग के दौरान पुलिस ने बैंक्स में धोका दड़ी करने वाले फर्जी तरीके से लोगों के खातों से पैसे निकालने वाले गैंग का भांडा पोर किया इसके साथी तीन आरोपियों को गिरफतार किया जिनके पास से 17 पासबुक 21 एटियम 11 आधार कार्ट समेथ 5 मुबाइल और 30,000 नगदी बरामत की अरपित विजयवरगी एसपी सिटी ने बताया कि थाना सिविल लाइन पूलिस टीम ने चेकिंग के दौरान फर्जी तरीके से लोगों के अकाउंट से पैसे निकालने वाले तीन आरोपियों को गिरफतार किया और हिरासत में लेकर तीनों से गहनता से पूछताच की वहीं पूछताच के दौरान बदमाशों ने अपना जुर्म कुबूल करते हुए बताया कि लोगों के फर्जी तरीके से आधार कार्ट बना कर बैंक्स में खाता खुलवाने के बार बैंक मैनेजर बता कर फून करते और उनके बैंक खातों की जानकारी करके बैंक से पैसे ट्रांसफर करते थे विलहार पुलिस ने आरोपियों को गिरफतार कर जेल भेज़ दिया है इस तरह का खुलाजा की आए कौन ख़ल्थे हैं क्या है तरीका लोगों का काम यह था कि फर्जी आधार कार्ट बनाके फर्जी डिटेल्स करके अलग-अलग बैंकों में अकाउंट खुलवाते थे और उन अकाउंटों का यूस जो हमारे जो आजकल ऑननाइन फ्रॉड होते हैं उसमें इस्टिमाल करते थे इनके पास से करीब 17 अलग-अलग बैंकों की पास बुक 21 एटीम 11 चेक बुक और हमने इन से जानकरी में यह भी पता कर रहा है कि जो इनके ऑनलाइन अकाउंट थे हमने करीब 34 अकाउंट को ब्लॉक तरवाय जिसमें करीब 90,000 से एक लाग र इनके पास से भी हमके 30,000 रुपे मिले हैं और आगे की कारवाइक की जारी है बरेली के रहने वाले थे मुझा फरनकर के लोगों से कैसे संपर्क करते थे कोई यहां का भी है नहीं यह जो फरजी आदार करते थे तो फोटो और जो आगे का नाम बगेरा वो सही रहता था पी इन से पूस्ताच में आया है कि पिछले चार पास मेहने से करें पहले इनों ने जैपूर में भी यह सब काम किया अभी मुझा नगर में अभी अमाउंट अभी डिस्क्लोज नहीं हो पाया है कि कि इतना हुआ लेकिन जो इनके अकाउंट में हमने जो अकॉंट फीज इस निजार रुपे मिले हैं और आगे भी जो बैंक से जानकारी की जारीगी कौन कॉन फ़ॉट नहीं है